हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। मैं मुकेश, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे हिस्ट्री, और हिस्ट्री का टेस्ट नंबर होगा ये 19, 20 नहीं है 19, 18 तक हो चुका है। और अगर आप पिछले वीडियो नहीं देखे हैं 18 टेस्ट, तो जाइए हमारे प्लेलिस्ट में, और इस वीडियो के नीचे भी आपको लिंक दे दिया जाएगा जहां से आप उस टेस्ट को दे सकते हैं। और टेस्ट देने के बाद आप जरूर नीचे कमेंट कीजिएगा आप सभी कितना मार्क्स किए, आपको कैसा लगा। और आज हम लोग देखेंगे दोस्तों दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत दूसरा वंश जो है वो खिलजी वंश। खिलजी वंश से जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं जो सभी एग्जाम में एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वो एक जगह एक वीडियो में एकत्रित किया गया है। और दोस्तों इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे Teligram channel ज्वाइन करें। Teligram channel का आपको लिंक दे दिया गया है नीचे डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहां से Teligram channel से जुड़ सकते हैं। चलिए आज का पहला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, खिलजी वंश के संस्थापक कौन थे? ठीक है, खिलजी वंश के संस्थापक कौन थे? तो वो थे जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी। ठीक है, बहुत बार आपको एग्जाम में पूछा गया है, तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है दूसरा नंबर कि जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी का राज्याभिषेक कब और कहाँ हुआ था? कब और कहाँ हुआ था? तो किलोखरी में हुआ था, है ना। किलोखरी कहाँ है? तो किल्लूगढ़ी में। कब हुआ था? तो 13 जून 1290 ईस्वी को इनका राज्याभिषेक हुआ था और किलोखरी में हुआ था। तो ये दोनों आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न है थर्ड नंबर, अलाउद्दीन खिलजी का जन्म कब हुआ था, है ना। अलाउद्दीन खिलजी, फिरोज शाह खिलजी, अला जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी के बाद कौन सा शासक बना? अलाउद्दीन खिलजी। तो अलाउद्दीन खिलजी का जन्म कब हुआ? बारह सौ छियासठ ईस्वी में। उनके पिता का क्या नाम था? तो शहाबुद्दीन खिलजी, है ना। उनके पिता का क्या नाम था? याद रखिएगा, शहाबुद्दीन खिलजी, जो जलालुद्दीन फिरोज का क्या था? भाई था। कौन था भाई? शहाबुद्दीन खिलजी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं चार नंबर कि किसने प्रथम बार घोड़े दागने की प्रथा और सैनिकों के लिए हुलिया प्रणाली, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, है ना। ये घोड़े दा घोड़े दागने की प्रथा और हुलिया प्रणाली आपको बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं। तो इन्होंने कौन प्रारंभ किया था ये प्रथा? तो वो अलाउद्दीन खिलजी ने प्रारंभ किया था। तो ये आप याद रखिएगा, बार बार आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं फाइव नंबर, अलाउद्दीन खिलजी ने भूमि कर, है ना, भूमि कर को क्या कहा जाता था? खराज। ठीक है, कभी कभी आपको खराज भी दे दिया जाएगा तो आप खराज याद रखिएगा। कितना निश्चित किया गया था ना, भूमि कर कितना निश्चित किया गया था? तो उपज का 50%, जितना उपजाया जाता था किसानों के द्वारा उसका 50% जो था वो कौन ले लेता था? राजा ले लेता था, यानी अलाउद्दीन खिलजी ले लेता था। ठीक है, उपज का 50% यानी एक बटा दो भी आपको मिल सकता है। चलिए अगला प्रश्न है आपका सिक्स नंबर, दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था जिसने स्वयं को खलीफा घोषित किया था, है ना, स्वयं को खलीफा घोषित किया था, वो शासक था मुबारक शाह खिलजी, है ना। ये भी आपको बहुत बार एग्जाम में पूछे गए हैं कि वो कौन सुल्तान था दिल्ली का प्रथम जो खलीफा अपने आप को घोषित किया था, वो था मुबारक शाह खिलजी। और ये जो शासन किया था 1316 ईस्वी से 1320 ईस्वी तक, यानी मात्र 4 साल इन्होंने शासन किया, जिसने अल वसीक विल्लाह की उपाधि धारण किए थे। तो ये भी पूछा जाता है कि अल वसीक विल्लाह की उपाधि धारण किसने किया, तो किसने किया? मुबारक शाह खिलजी ने, है ना। तो याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है आपका, और ये प्रश्न आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बाजार नियंत्रण प्रणाली अलाउद्दीन अगर खिलजी वंश से सबसे ज़्यादा प्रश्न यही पूछा जाता है कि बाजार नियंत्रण प्रणाली आरंभ किसने किया था, प्रारंभ किसने किया था, तो वो था आपका अलाउद्दीन खिलजी ने ही बाजार नियंत्रण प्रणाली को प्रारंभ किया था। अगला प्रश्न है आपका दोस्तों 8 नंबर, स्वयं को दूसरा सिकंदर, है ना, दूसरा सिकंदर यानी सिकंदर ए सानी कहने वाला सुल्तान कौन था? तो वो था आपका अलाउद्दीन खिलजी ही स्वयं को दूसरा सिकंदर कहता था, यानी सिकंदर ए सानी कहता था अलाउद्दीन खिलजी। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं आपका 9 नंबर, अलाउद्दीन खिलजी के शासन काल में कौन राज्यपाल था? तो राज्यपाल कौन था? गयासुद्दीन तुगलक राज्यपाल था। नेक्स्ट प्रश्न है, अमीर खुसरो किसके दरबार में रहता था? अमीर खुसरो से आपको हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये आपका भी भी आई है। तो अमीर खुसरो अलाउद्दीन के दरबार में रहते थे। और अमीर खुसरो के बारे में आप जान लें कि ये एक सूफी संत थे, है ना, तथा फारसी तथा हिंदी का लेखक और विद्वान भी थे। यह इतिहासकार, है ना, इतिहासकार और संगीतज्ञ भी थे, है ना। तो इतना आप अमीर खुसरो के बारे में याद रखें। नेक्स्ट है आपका 11 नंबर, किस मुस्लिम शासक ने नालंदा विहार का विध्वंस किया था? तो वो था आपका बख्तियार खिलजी ने ही नालंदा जो यूनिवर्सिटी है, जो यूनिवर्सिटी था पहले, है ना, वो कौन विध्वंस किया था? तो बख्तियार खिलजी, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका 12 नंबर, सल्तनत काल के किस शासक के शासन काल में सबसे अधिक मंगोल आक्रमण हुए? वो कौन सा शासन, सल्तनत काल के किस शासक के शासन काल में सबसे अधिक मंगोलों ने आक्रमण किया था? तो वो था अलाउद्दीन खिलजी के शासन काल में ही सबसे ज़्यादा मंगोलों ने आक्रमण किया था। तो ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला प्रश्न है आपका 13 नंबर, मोहम्मद गोरी के किस गुलाम ने बंगाल एवं बिहार पर विजय प्राप्त किया था? है ना, मोहम्मद गोरी का वो कौन गुलाम ने बंगाल और बिहार पर विजय प्राप्त किया था? तो वो था बख्तियार खिलजी, और इन्होंने ही नालंदा विहार को विध्वंस किया था, है ना, आग लगा दिया था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं आपका 14 नंबर, चौदहवीं शताब्दी के प्रारंभ में चोल साम्राज्य पर निम्नलिखित में से किसने आक्रमण किया था? चोल साम्राज्य कहाँ है? तो दक्षिण भारत में। और दक्षिण भारत में किसने आक्रमण किया था? तो वो था आपका मलिक कफूर, है ना। कौन था? मलिक कफूर। आप पद्मावती अगर मूवी देखे होंगे तो उसमें आपको मलिक कफूर के बारे में आपको पता चला होगा, है ना। तो वही था मलिक कफूर जो दक्षिण भारत अभियान के लिए उसको भेजा गया था। चलिए अगला प्रश्न है आपका पंद्रह नंबर प्रश्न है, खिलजी वंश का संस्थापक निम्नलिखित में से कौन था? खिलजी वंश का संस्थापक जो था जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी, आपको स्टार्टिंग में ही बताया गया था। चलिए अगला प्रश्न है आपका सोलह नंबर कि दीवान ए रियालत रिसालत, दीवान ए रिसालत विभाग का संबंध निम्नलिखित में से किस अधिकारी से था? दीवान ए रिसालत बहुत बार आपको एग्जाम में पूछे गए हैं। तो वो था आपका बाजार नियंत्रण, है ना, बाजार नियंत्रण। और दोस्तों आपका आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर कीजिएगा, और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, और आपको वीडियो कैसा लग रहा हो ये नीचे जरूर कमेंट कीजिएगा, और कितना मार्क्स आप लोग लाए हैं, है ना, कितना आप लोग सही किए हैं ये जरूर नीचे बताइएगा। अगला प्रश्न है सत्रह नंबर, अलाई दरवाजा या सीरी का किला, है ना, हजार खंभा महल, ठीक है, अलाई दरवाजा, सीरी का किला, हजार खंभा महल का निर्माण किस शासक ने करवाया था? बहुत बार आपको एग्जाम में पूछा गया है, तो ये आपके लिए भी भी आई हो जाता है कि अलाई दरवाजा का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने कराया, सीरी का किला का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने कराया, और हजार खंभा के महल का निर्माण भी अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया। तो ये याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका अठारह नंबर की इस्लामी वास्तुकला का रत्न, इस्लामी वास्तुकला का रत्न किस किस स्थापत्य को कहा जाता है? तो अलाई दरवाजा को ही इस्लामी वास्तुकला का रत्न कहा जाता है। अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर, निम्नलिखित में से मुनि हियान का संबंध किससे है? है ना, मुनि हियान का संबंध जो था ये गुप्तचर था। गुप्तचर को क्या कहा जाता था दोस्तों? मुनि हियान, है ना। किसके शासनकाल में? तो अलाउद्दीन के शासनकाल में। अगला प्रश्न है बीस नंबर की अलाउद्दीन खिलजी के दक्षिण भारत अभियान के समय देवगिरी का शासक कौन था? बहुत बार आपको एग्जाम में पूछा गया है कि अलाउद्दीन जो जब दक्षिण भारत का अभियान कर रहा था तो देवगिरी का शासक कौन था? तो रामचंद्र देव देवगिरी के शासक थे। तो इसका आंसर हो गया रामचंद्र देव। अगला प्रश्न है आपका ट्वेंटी वन, ईरानी फकीर सीदी मौला को हाथी के पैरों नीचे किस शासक ने कुचलवा दिया था? किसको? तो ईरानी फकीर था सीदी मौला, ठीक ना, सीदी मौला को हाथी हाथी के पैरों नीचे कुचलवा दिया था, वो था आपका जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी ने ही इसे हाथी के पैरों के नीचे कुचलवा दिया था। अगला प्रश्न है आपका ट्वेंटी टू नंबर, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने अपनी राजधानी कहाँ बनाया था? तो अपनी राजधानी किलोखरी में बनाया था। बहुत बार आपको एग्जाम में पूछा गया है, तो याद रखिएगा किलोखरी। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों आपका ट्वेंटी थ्री, 23 प्रश्न है कि जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की हत्या किसने की, है ना, हत्या किसने की? तो अलाउद्दीन खिलजी ने बारह सौ छियानवे ईस्वी में कड़ा मानिकपुर यानी इलाहाबाद में कर दी, है ना। जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की हत्या किसने की? तो अलाउद्दीन खिलजी ने की। और कहाँ की? तो कड़ा मानिकपुर जो इलाहाबाद के समीप पड़ता है, बारह सौ छियानवे ईस्वी में कर दी। अगला प्रश्न है आपका 24 नंबर, अलाउद्दीन खिलजी दिल्ली का सुल्तान कब बना? बहुत बार आपको पूछा गया है कि दिल्ली का सुल्तान कब बना, तो 22 अक्टूबर बारह सौ छियानवे ईस्वी को ये सुल्तान बना। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों 25 कि अलाउद्दीन का बचपन का नाम क्या था? बहुत इंपॉर्टेंट है कि इसके बचपन का क्या नाम था, तो अली एवं गुरशाप्स। बहुत बार आपको एग्जाम में पूछे गए हैं कि इसके बचपन का क्या नाम था, अली एवं गुरशाप्स। अगला प्रश्न है 26, किस किसके शासन काल में मूल्य नियंत्रण प्रणाली को दृढ़ता से लागू किया गया था? तो अलाउद्दीन खिलजी, क्योंकि मूल्य नियंत्रण प्रणाली, बाजार नियंत्रण प्रणाली, ये बहुत बार आपको एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका 27 कि दक्षिण भारत की विजय के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने किसे भेजा था? तो दक्षिण भारत की विजय के लिए मलिक कफूर को भेजा था। ये बहुत बार आपको एग्जाम में पूछा गया है, है ना, तो याद रखिएगा मलिक कफूर। नेक्स्ट प्रश्न है आपका 28, जमैयत खाना मस्जिद, है ना, जमैयत खाना मस्जिद, अलाई दरवाजा, सीरी का किला, हजार खंभा महल का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने कराया था, है ना। ये पहले भी हो चुका था, ऊपर भी हम लोग देखे, लेकिन उसमें जमैयत खाना मस्जिद का भी निर्माण इन्होंने कराया था अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट प्रश्न है आपका 29, सिकंदर ए सानी की उपाधि किसने धारण की थी? तो वो था अलाउद्दीन खिलजी, सिकंदर ए शानी, यानी दूसरा सिकंदर अपने आप को ये कहता था। अगला प्रश्न है 30 नंबर, अमीर खुसरो का मूल नाम क्या था? बहुत बार आपको एग्जाम में पूछा गया है कि अमीर खुसरो का मूल नाम क्या था, तो हसन रूहानी इनका मूल नाम था। क्या था? हसन रूहानी। चलिए अगला प्रश्न है 31, अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? ये भी आपको बहुत बार पूछे गए हैं। तो इनका जन्म हुआ था पटियाला में बारह सौ तिरपन ईस्वी में हुआ था, तो याद रखिएगा पटियाला में बारह सौ तिरपन ईस्वी। नेक्स्ट प्रश्न है आपका 32, अमीर खुसरो किसके शिष्य थे, है ना, किसके शिष्य थे? तो ये थे निजामुद्दीन औलिया के शिष्य थे अमीर खुसरो। नेक्स्ट प्रश्न है अमीर खुसरो किस नाम से जाने जाते थे? ये आपको बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि तूती ये हिंद यानी भारत का तोता के नाम से कौन जाने जाते हैं, तो वो हैं आपको अमीर खुसरो, है ना। तो इसका आंसर क्या हो गया? अमीर खुसरो। तो भारत का तोता भी इनको कहा जाता है। अगला प्रश्न है आपका 34, सितार एवं तबले का आविष्कार का श्रेय, है ना, सितार एवं तबले के आविष्कार का श्रेय किसको दिया जाता है? तो वो अमीर खुसरो को ही इनका श्रेय दिया जाता है। अगला प्रश्न है आपका 35, अलाउद्दीन खिलजी की आर्थिक नीति की व्यापक जानकारी कहाँ से मिलती है, है ना। इनकी आर्थिक नीति जो था अलाउद्दीन खिलजी का, इसका जानकारी कहाँ से मिलता है? तो वो है जियाउद्दीन बरनी की एक कृति था तारीख फिरोज शाही। ये आपका वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि इनके आर्थिक नीति की जानकारी जियाउद्दीन बरनी की एक कृति है तारीख फिरोज शाही से मिलता है। अगला प्रश्न है 36 नंबर, अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा लाए लगाए जाने वाले दो नवीन कर, हमेशा आपको दो नवीन कर के बारे में पूछा जाता है, जो दो नवीन कर लगाया था अलाउद्दीन खिलजी ने, तो वो कौन दो नवीन कर था? तो एक था आपका चराई कर। चराई कर लगाया जाता था दोस्तों दुधारू जो पशु होते थे, जैसे गाय हो गया, है ना, ऊँट हो गए, ठीक है, बकरी हो गई, इस पे लगाया जाता था। और जो गढ़ी कर था ये घरों एवं झोपड़ी पर लगाया जाता था। तो ये दोनों जो कर था ये नवीन नया कर लगाया था अलाउद्दीन खिलजी ने, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका 37, अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में भारत पर किसने अपना अंतिम आक्रमण किया, है ना? तो अंतिम आक्रमण किया था मंगोलों ने, और सबसे ज़्यादा भी आक्रमण किया था मंगोलों ने ही, तो ये दोनों याद रखिएगा, अंतिम मंगोल और सबसे ज़्यादा भी मंगोल। नेक्स्ट प्रश्न है आपका 38, अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु कब हुई? तो ये आपको वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसकी मृत्यु हुई थी 5 जनवरी 1316 ईस्वी में, तो याद रखिएगा। अगला प्रश्न है आपका 39, और दोस्तों अभी तक चैनल हमारे सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले, ताकि इसके बाद जो वीडियो आएगा, इसके बाद जो आपको आने वाला है वो तुगलक वंश आएगा। तो क्रम से आपको आते जा रहा है, है ना। और एक वीडियो में यही कोशिश रहता है कि सभी क्वेश्चन को एक वंश से संबंधित जितने भी प्रश्न बनते हैं, एक शासक से संबंधित एक वीडियो में एकत्रित किया जाए, तो आपके लिए ये आसानी होगा। तो आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस कर ले, लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए अगला प्रश्न है हमारा 39, अलाउद्दीन के बाद सिंहासन पर कौन बैठा था, है ना। तो अलाउद्दीन के बाद कौन बैठा? तो वो था कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी, है ना। ये जो कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी था ना, ये अजीब तरह का शासक था जो नग्न स्त्री और पुरुष की संगत इसे बहुत पसंद था, है ना। तो ये भी कभी-कभी एग्जाम में पूछे गए हैं, वो कौन सा शासक था जिन्होंने नग्न स्त्री और पुरुष का संगत पसंद था, तो वो था आपका कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी। अगला प्रश्न है आपका 40 नंबर, जब उसने स्वयं जब उसने राजस्व प्राप्त किया तो वह शरीयत के नियमों और आदेशों से पूर्णतया स्वतंत्र था। बर्नी ने यह कथन किस सुल्तान के लिए कहा? यह कथन आपको हमेशा पूछा जाता है एग्जाम में। तो वो था अलाउद्दीन खिलजी के लिए ये कथन कहा गया था कि जब उसने राजस्व प्राप्त किया तो वह शरीयत के नियमों और आदेशों से पूर्णतया स्वतंत्र था। तो ये कथन याद रखिएगा, अलाउद्दीन खिलजी के लिए कौन कहा था? तो बर्नी ने कहा था। अगला प्रश्न है आपका 41, कौन सा सुल्तान नया धर्म चलाया था, है ना? तो वो कौन सुल्तान था? किंतु उलेमा लोगों ने विरोध किया था और उस धर्म का उलेमा जो लोग थे वो विरोध किए थे, तो वो थे अलाउद्दीन खिलजी ने एक नया धर्म चलाया था। अगला प्रश्न है आपका 42 कि दिल्ली के किस सुल्तान ने सिकंदर शानी की उपाधि धारण की थी? तो वो था अलाउद्दीन खिलजी। अगला प्रश्न है आपका 43, अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में किसकी मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हुई थी? तो वो था जफर खां, है ना। ये अलाउद्दीन खिलजी का प्रसिद्ध सेनापति था जफर खां, जिसकी मृत्यु मंगोल के विरुद्ध लड़ते हुए हो गई थी। अगला प्रश्न है दोस्तों आपका 44 नंबर कि रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन के चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है ना। आप पद्मावत देखे होंगे मूवी, तो उसमें आपको पता चल गया होगा कि रानी जो पद्मिनी थी उसको पद्मिनी भी कहा जाता है। पद्मावत का नाम अलाउद्दीन के चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है। उसके पति का नाम क्या था? ठीक है, तो पद्मावती के पति का नाम था रा, राणा रतन सिंह। अगला प्रश्न है आपका 45, अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? तो वो था रामचंद्र देव। आपका वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका 46 नंबर, किस सुल्तान के शासनकाल में खालिसा भूमि, है ना, खालिसा भूमि अधिक पैमाने में विकसित था? तो वो था अलाउद्दीन खिलजी के शासनकाल में। अगला प्रश्न है दोस्तों 47 नंबर कि निम्न मुस्लिम बादशाहों में से किस एक ने मूल्य नियंत्रण प्रणाली को पहली बार लागू किया? तो वो था अलाउद्दीन खिलजी, है ना, जो पहली बार मूल्य नियंत्रण प्रणाली को लागू किया था। ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। मूल्य नियंत्रण, बाजार नियंत्रण आपको हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है 48 नंबर, किस मध्यकालीन शासक ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली, है ना, सार्वजनिक वितरण प्रणाली भी अलाउद्दीन खिलजी ने ही प्रारंभ किया था। तो ये था दोस्तों आज का खिलजी वंश से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो आपको सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। अगर इतना आप कर लेते हैं तो लगभग आपका एक भी प्रश्न नहीं छूटेगा खिलजी वंश से। तो चलिए आज का ये वीडियो था, आपको कैसा लगा आप लोग बताइएगा। और ये हमारा चैनल है दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब करें, है ना। और ये हमारा व्हाट्सएप ग्रुप है, अगर आप इससे जुड़ना चाहते हैं तो आप मैसेज करें, आपको इसमें जोड़ दिया जाएगा। और ये हमारा Teligram channel है जहां से आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, तो इससे ज़रूर आप जुड़िए, जहां से आपको पीडीएफ मिल जाएगा, आप आसानी से उसको पढ़ सकते हैं।
और ये हमारा Facebook page है, इसे आप लोग दोस्तों ज़रूर लाइक करें प्लीज़, है ना, और इससे जुड़ें, जहां आपको पीडीएफ भी यहाँ फेसबुक पे भी आपको पीडीएफ मिल जाएगा, तो इससे भी आप लोग जुड़े। तो ठीक है दोस्तों, फिर कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप लोग अच्छे से तैयारी करते रहे। जय हिंद, जय भारत।